Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar Forest Gard 2019 का ये टेस्ट नंबर 26 है। आइए टेस्ट की शुरुआत करते हैं। देखिए, क्वेश्चन नंबर पहला है कि नागालैंड की राजधानी कहाँ है? जो नागालैंड है, जो सेवन सिस्टर कहलाती है, पूर्वी राज्य के साथ बहने जो कहलाती है, उसमें ये नागालैंड भी आता है। इसका राजधानी कहाँ है? तो कोहिमा है। नागालैंड की राजधानी कहाँ है? कोहिमा है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी जो कि सबसे पूर्वी राज्य है, सबसे पहले यहीं पर सूरज निकलता है, ईटानगर है, ये भी याद रखिएगा। अब क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि लोकसभा भंग करने का अधिकार किसको प्राप्त है? तो देखिए, लोकसभा जो भंग, लोकसभा जो है वो संसद का निचला सदन है। संसद तीन से मिलकर बनता है, एक राष्ट्रपति, एक लोकसभा और एक राज्यसभा, जिसका निचला सदन कौन कहलाता है? लोकसभा। अभी सत्रहवां लोकसभा का चुनाव स्टार्ट हो जाएगा कुछ ही दिन में, ठीक। तो ये सत्रहवां लोकसभा का चुनाव होगा। और जो अधिकतर आप देखते हैं कि जो प्रधानमंत्री चुनकर आते हैं, लोकसभा के चुनकर आते हैं, और जो भी मंत्रिमंडल हुआ या प्रधानमंत्री जिम्मेदार जो होते हैं प्रत्यक्ष रूप से, वो लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होते हैं। क्योंकि देखिए, हम लोग लोकसभा के प्रतिनिधि में, हमने लोकसभा के प्रतिनिधि अपने अपने क्षेत्र से भे-, चुनकर भेजते हैं संसद में, और वहीं कानून व्यवस्था बनाते हैं, ठीक। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि लोकसभा भंग करने का अधिकार किसको प्राप्त है? तो जो लोकसभा भंग करने का अधिकार है वो राष्ट्रपति को प्राप्त है, ठीक, ये भी याद रखिएगा। अभी लोकसभा की संख्या जो है अभी वो 545 है, लेकिन अधिकतम कितना हो सकता है? तो पाँच सौ बावन हो सकता है, ठीक। इसमें से दो एंग्लो इंडियन राष्ट्रपति मनोनीत करता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि बुलर झील कहाँ स्थित है? जो बुलर झील है, मीठे पानी का झील है, ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक। और आपको अगर दे देता है खारे पानी के सबसे बड़ा झील, जिसे हम लोग चिल्का झील बोलते हैं, या लैगून झील है, ये कहाँ पर स्थित है? ये उड़ीसा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर चौथा है कि पोलियो किसके कारण होता है? जो पोलियो है वो किस कारण से हो जाता है? तो पोलियो जो होता है वो विषाणु के कारण से होता है, जिसे हम लोग वायरस बोलते हैं, पोलियो होने के कारण, ठीक। क्वेश्चन नंबर पांचवा है कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? मानव शरीर में जब बचपन होता है तो उसमें 300 हड्डियाँ होती है। जब लड़का जन्म लेता है उसमें 300 हड्डियाँ होती है, लेकिन जैसे जैसे वो बढ़ते जाता है बहुत से हड्डी एक दूसरे में जुटती जाती है, ठीक, और वो बच जाती है 206 हड्डियाँ जब बड़े हो जाते हैं लोग। तो, तो मानव शरीर में सबसे जो छोटी हड्डी होती है वो कान का स्टेपिस हड्डी होती है, ठीक है, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छठा है कि दक्षिण कोरिया को उत्तर कोरिया की कौन सी रेखा अलग करती है? तो दक्षिणी कोरिया है उस, उसको उत्तरी कोरिया से कौन सा रेखा अलग करती है? तो ये जो रेखा है वो अड़तीसवीं समानांतर रेखा है। जैसे अंडमान और निकोबार के 10 डिग्री चैनल, जैसे देखिए ये क्या होता है, जो समानांतर रेखा होता है ये, ये जैसा समानांतर नहीं है, ऐसे है, ठीक है, लेकिन जो मुख्यतः कहा जाता है ऐसे ये रेखा को कि ये 38 डिग्री है, ये अक्षांश रेखा है, ये मूलतः क्या है, अक्षांश रेखा है, इसे ही बना दिया जाता है डिग्री में बदलकर समानांतर, क्योंकि अक्षांश रेखा या देशांतर रेखा डिग्री में ही ना ज्ञात किया जाता है। और ये वाला जो रेखा होता है पृथ्वी पर, ऐसे जो पृथ्वी है ये वाला जो रेखा होता है यही अक्षांश रेखा कहलाता है, ठीक। तो यही 38 डिग्री समानांतर उत्तरी और दक्षिणी कोरिया को डिवाइड करता है, याद रखिएगा। दस का आंसर क्या, छः का आंसर ए हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर सतवा है कि मोपला विद्रोह, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार क्वेश्चन आता है कि मोपला विद्रोह किस वर्ष हुआ था?
जो मोपला विद्रोह है ये उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ है कि राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? जैसे लोकसभा निम्न सदन होता है, राज्यसभा उच्च सदन होता है और राज्यसभा अस्थायी सदन है, ये भी याद रखिएगा, ये कभी विघटित नहीं होता है और इसके जो सदस्य होते हैं वो छः साल के लिए चुने जाते हैं। लेकिन इसमें जो सदस्य मान लीजिए इसका 245 है, अभी क्या है इसका 245, इसमें अधिकतम कितना हो सकते हैं तो 250। इसमें से 12 जो है वो राष्ट्रपति मनोनीत करता है, विशेष क्षेत्र से लोग आए हुए हैं, विशेष ज्ञान रखे हुए हैं, ठीक। तो राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? तो वो जो होता है ना मुख्यतः वो जिसे हम लोग उपराष्ट्रपति कहते हैं, जो कि अभी वेंकैया नायडू जी हैं। अभी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है, प्रधानमंत्री का देखिए चुनाव होने लग रहा है, लेकिन अभी भी प्रधानमंत्री ठीक है नरेंद्र दास मोदी थे, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या कर रहा है कि राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होता है। उपराष्ट्रपति बनने के लिए और राष्ट्रपति बनने के लिए और राज्यपाल बनने के लिए, तीनों बनने के लिए कम से कम पैंतीस वर्ष एज चाहिए आपको। और राज्यसभा के लिए कितने चाहिए? तीस वर्ष चाहिए। और लोकसभा के लिए पच्चीस वर्ष चाहिए। अब गाँव के मुखिया उखिया देखते हैं ना, ये सब के लिए कितना चाहिए? इक्कीस वर्ष चाहिए कम से कम, ठीक। आपको वोट डालने के लिए अठारह वर्ष चाहिए। तो राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होते हैं। ये राज्यसभा का अध्यक्ष नहीं बोला जाता, ये सभापति जिसे बोला जाता है। अध्यक्ष कहीं कहीं लिखा मिल जाता है, लेकिन मुख्यतः इसे सभापति ही बोला जाता है। लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं, जो कि अभी सुमित्रा महाजन है, लोकसभा के अध्यक्ष बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर नौवा है कि रैम का पूर्ण रूप क्या है? जो रैम है इसका पूर्ण रूप, कंप्यूटर वाला क्वेश्चन है ये। रैम का पूर्ण रूप क्या है? तो रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक। क्वेश्चन नंबर दसवां है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? आप जानते हैं कि परमाणु के नाभिक नाभिक होता है और उसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन क्या करता है, कक्षा में चक्कर लगाते रहता है, ऐसे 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 ऐसे। इलेक्ट्रॉन जो होता है वो ऋण आवेशित होता है और अंदर जो नाभिक होता है उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक। तो इलेक्ट्रॉन के पूछ रहा है खोज किसने किया था? जो इलेक्ट्रॉन की खोज किया था वो जे जे थॉम्सन ने किया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि चतुर्थ बौद्ध संगीत किसके शासनकाल के दौरान हुई थी? जो चतुर्थ बौद्ध संगीत है वो किसके शासनकाल के दौरान हुई थी? तो वो कनिष्क के शासनकाल के दौरान हुई थी। चतुर्थ बौद्ध संगीत किसके शासनकाल के दौरान हुई थी? कनिष्क शासनकाल के दौरान हुई थी, याद रखिएगा। प्रथम में मैंने बताया था अजातशत्रु, प्रथम द्वितीय तृतीय सब मैं बता चुका हूँ आपको। अगर <clears throat> आप नहीं देखे तो फिर प्रीवियस ईयर से वीडियो आप देखते आ रहे होंगे तो सब अब आपका ये सब क्लियर हो गया होगा, ठीक। अब देखिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने बी एच यू का entrance exam B A, B S C, B com, B A arts, social science, L L B, B A L L B किसी का अगर फॉर्म डाले हैं B H U entrance exam दो हज़ार उन्नीस का, तो आज कमेंट बॉक्स में जिक्र कीजिएगा कि आपने किस का फॉर्म डाले हैं। देखते हैं कौन स्टूडेंट डाले हैं बिहार से, जैसे कि जो ग्रेजुएशन करने के लिए या एल एल बी करने के लिए या एम ए करने के लिए जो भी लोग डाले होंगे, ये जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मैंने बी एच यू का फॉर्म डाला है, ठीक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हो जाएगा आपका कनिष्क। क्वेश्चन नंबर बारह जो है, शक संवत किस पर किस वर्ष शुरू हुआ? जो शक संवत है हम लोग का राष्ट्रीय कैलेंडर इसी से अपनाया गया, तो जो शक संवत है वो अंठावन ईस्वी से बोला जाता है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए बारह का आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये देखिए, नहीं शक नहीं विक्रम बोला जाता है। शक जो होता है अठारह ईस्वी से, अठहत्तर ईस्वी से बोला जाता है, याद रखिएगा। शक जो है अठहत्तर ईस्वी से बोला जाता है और जो विक्रम है ये बोला जाता है, ठीक।
तो हम लोग का को जो जो कैलेंडर है इस तिथि पर अपनाया गया है, ठीक है, ये ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि किस, किसे नील का उपहार, नील नदी जो है वो विश्व के सबसे लंबी नदी है, विश्व के सबसे लंबी नदी है, और विश्व के सबसे चौड़ी नदी अगर बोला जाए तो वो अमेजन पड़ती है। भारत के सबसे लंबी नदी कौन है? गंगा नदी है। उसके बाद कौन आता है? गोदावरी आता है, ठीक है। अगर ऐसे ही पूछ रहा है कि नील जो नदी है उसका then किसे बोला जाता है, सब लोगों को पता होगा ये। नील नदी का then किसे बोला जाता है? नील नदी का then बोला जाता है मिस्र को, जिसे हम लोग इजिप्ट बोलते हैं। मिस्र को क्या बोला जाता है? इजिप्ट को ही मिस्र बोला जाता है, ये भी याद रखिएगा। तो ये नील नदी का then बोला जाता है, याद रखिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि विश्व खाद्य दिवस किस वर्ष मनाया जाता है? जो विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है, ये क्वेश्चन पिछले साल आया था, ये कब मनाया जाता है? तो सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। पाल वंश के संस्थापक कौन थे? जो पाल वंश था बिहार वाले क्षेत्र, पश्चिम बंगाल वाले, मुख्यतः बिहार ही वाले क्षेत्र में था और पश्चिम बंगाल वाले, इसके संस्थापक कौन माने जाते हैं? तो गोपाल, बहुत ही आसान याद करना है, गोपाल माने जाते हैं। हरिहर और बुक्का जो थे वो किसकी, किस साम्राज्य के, के थे? तो ये क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ कि आपको हरिहर, बुक्का, हर्षवर्धन, ये सब जो है अपने आप में बहुत बड़े सम्राट कहे जाते थे, ठीक। तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने किया था? तो ये दोनों भाई थे हरिहर बुक्का, इन दोनों ने स्थापना किया था, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक थे, जो अलीगढ़ विश्व, जैसे कि मदन मोहन मालवीय कौन है? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो कि बीएचयू है, और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी भी है, अच्छा यूनिवर्सिटी है, ठीक। तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो सर सैयद अहमद खां थे। ये कौन थे? तो सर सैयद अहमद खां थे, याद रखिएगा। अलीगढ़ हम अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, अरे यूपी में स्थित है। देखिए जवाहरलाल नेहरू जो थे, हाँ ये हमारे प्रथम प्रधानमंत्री थे, ये भी याद रखिएगा, और सबसे अधिक देर तक भी प्रधानमंत्री यहीं बने रहे, ठीक। क्वेश्चन नंबर सत्रह कि भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? जो भारत का राष्ट्रीय पुष्प है वो कौन सा है? तो वो कमल है। क्या है? कमल है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? कमल है। पक्षी कौन है? मोर है, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित विवादों का फैसला कौन करता है? जो भारत के राष्ट्रपति के चुनाव होता है उससे संबंधित विवादों का फैसला कौन करता है? तो ये सर्वोच्च न्यायालय करते हैं। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव का जो भी विवाद विवाद होगा उसका फैसला कौन? सर्वोच्च न्यायालय करता है। सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? दिल्ली में स्थित है, ये भी याद रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि संगमरमर किस तरह की चट्टान है? जो संगमरमर है वो किस तरह की चट्टान है? चट्टान मुख्यतः तीन ही प्रकार के होते हैं। अग्नेय चट्टान जो कि शुरुआत में अग्नेय जो कि ज्वालामुखी क्रिया द्वारा निकलता है, ठीक, आग से ही पता चल रहा है आपको अग्नेय, ठीक। और उसके बाद क्या होता है? तो उसके बाद बदलता है, आपको अवसादी चट्टान होता है, कायांतरित चट्टान होता है, ये एक तीनों साइकिल में बदलते रहते हैं, कभी अवसादी कायांतरित में, कायांतरित अवसादी में, कायांतरित फिर दब कर अग्नि में बदल जाता है, फिर ज्वालामुखी निकलता है तो, तो ऐसे कर कर ये बदलते रहते हैं, ठीक है। तो ये जो संगमरमर है ये किस प्रकार के चट्टान है? तो ये जो चट्टान है ये कायांतरित चट्टान है, ये अपना रूप बदल चुका है कायांतरित। अवसादी चट्टान में मुख्यतः क्या पाए जाते हैं? तो कोयला पाया जाता है, जीवाश्म पाया जाता है। अवसादी मीन्स कि वो टूट टूट कर, जैसे कि अग्नि चट्टान है ना, पानी से, बारिश से, नदी से, ऐसे भूकंप से टूट टूट कर जो होता है वो कहाँ चल जाता है? टूट टूट कर चला जाता है। उसके साथ क्या जाते हैं? तो कीड़ा मकोड़ा, पत्ती, बड़े बड़े कभी भूकंप आते हैं तो जंगल भी नीचे दब जाते हैं टूट कर, तो वहीं हो जाते हैं। और जब यही अपना क्या बदल लेता है, रूप बदल लेता है, तो कायांतरित कहा जाता है। तो चट्टान मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। तो उन्नीस का आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, ये किसका है? गणपति बप्पा जो कि पूजा स्टार्ट किया गया था, इनके द्वारा ही स्टार्ट किया गया था एकता के लिए, और इन्हें महाराष्ट्र में बहुत बड़ा ये माना जाता है, ठीक। तो ये, ये, ये पूछ रहा है, ये दे रहा है क्वेश्चन कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, ये कौन कहा था? तो ये कहे थे हमारे महान बाल गंगाधर तिलक ने। इनसे अंग्रेज बहुत डरते थे, ये भी याद रखिएगा। तो ये थे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि सार्वभौमिक दाता रक्त समूह कौन सा है? सार्वभौमिक दाता मीन्स कि देता है, जो डोनर करता है, किसी को दे सकता है, स्वर्गाही नहीं जो किसी से ले सकता है। तो मुख्यतः देखिए ए बी और क्या है, A B, A B O B नहीं, ए बी और ओ होता है। मुख्यतः चार ब्लड याद रखना है आपको, ठीक, ब्लड ग्रुप। देखिए ये जो होता है ना, वो जो होता है ना, इसे हम लोग बोलते हैं स्वरदाता, ये किसी को दे सकता है, किसी को ब्लड दे सकता है, ठीक है। और लेकिन ए बी जो होता है उसे हम लोग बोलते हैं स्वर्गाही, मैं इसके ये किसी से ब्लड ले सकता है, किसी से ब्लड ले सकता है, ए से भी, बी से भी, ओ से भी। लेकिन दो ही कौन कर सकता है सबको, ओ दे सकता है सबको। और ओ को ब्लड चाहिए तो सिर्फ ओ ही वाला चाहिए, और कोई ब्लड इसमें सेट नहीं करेगा, ये भी याद रखिएगा, ठीक। तो इसको क्या बोला जाता है, स्वरदाता किसे बोला जाता है, ब्लड ग्रुप ओ को बोला जाता है। तो इक्कीस का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि स्वामी विवेकानंद ने शिकागो संसद को किस वर्ष संबोधित किया था? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किया था इसके चार साल बाद, शिकागो सम्मेलन के चार साल बाद ही कर दिया था रामकृष्ण मिशन की स्थापना, ये भी याद रखिएगा। मीन्स कि ये जो शिकागो सम्मेलन है, शिकागो कहाँ स्थित है ये भी याद रखिएगा, ये संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है, मैंने यूएसए में स्थित है। और ये जो सम्मेलन किए थे, धर्मचक्र सम्मेलन, ये किए थे अठारह सौ तिरानवे में, विश्व सम्मेलन जिसे बोला जाता है, विश्व संसद सम्मेलन जिसे बोला जाता है, धर्म, धर्म संसद का, ये शिकागो में अमेरिका में किया गया था अठारह सौ तिरानवे में। वहां पर मौजूद थे कौन, विवेकानंद जी। और आपको ये भी याद रखना है कि इसके चार साल बाद ही रामकृष्ण मिशन की स्थापना भी किए थे। ये कौन किए थे, अठारह सौ संतानवे में किए थे, विवेकानंद थी, विवेकानंद जी। अब क्वेश्चन नंबर तेईस है कि गिर राष्ट्रीय उद्यान किस लिए प्रसिद्ध है? जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है वो सबसे पहले तो गुजरात में स्थित है, और गुजरात में ये शेर के लिए प्रसिद्ध है, लायन के लिए क्या है, प्रसिद्ध है, यह भी याद रखिए। असम का जो काजीरंगा हुआ, मानस हुआ, ये एक सिंह गैंडा के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि महाभारत की रचना किसने की थी?
विश्व के सबसे बड़ा ग्रंथ माना जाता है महाभारत। और इसका रचना किसने किया था? तो वेद व्यास ने किया था। कौन किया था? तो वेद व्यास ने किया था, ये भी याद रखिएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है कि ईसाइयों का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? जो ईसाई हैं उनका पवित्र ग्रंथ कौन सा है? तो बाइबिल है। इनका जैसे कि हम लोगों का महाभारत है, रामायण है, कुरान इस्लाम का है, बाइबिल कौन हो जाएगा? ईसाइयों का, ठीक, ये भी याद रखिएगा। ऐसे कर कर ये पच्चीस क्वेश्चन रहा। कितना क्वेश्चन आपने किया ये भी बताइएगा। अगर बी एच यू का फॉर्म आप डाले हैं तो ये भी बताइएगा, ठीक है। मैं तैयारी कराने का आपको कोशिश करूँगा, क्योंकि बहुत ही आसान है बी एच यू निकालना, अगर अच्छे से आप तैयारी कर कर दे रहे हैं तो। अगर नहीं भरे हैं तो कोई बात नहीं, तैयारी में ऐसे ही लगे रहिए। और वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।